यह मेरा गुड़हल का वो प्लांट है जिस पे बहुत ही प्यारे प्यारे रेड कलर के फूल खिलते थे लेकिन इस समय इसके जड़े बहुत जादा डवलप हो गई है इस वज़े से जो कलिया आ रही है वो बहुत छोटी आ रही है फूल बहुत चोटे-चोटे खिल रहे हैं और पत्ते बहुत जादा पीले हो रहे हैं तो क्योंकि फरवरी और मार्च रिपॉर्टिंग के लिए बैस टाइम होता है इसलिए मैंने डिसाइड किया कि आप मैं इसकी रूट प्रूनिंग करूंगी कटिंग करूंगी और इसको वापस से ग्रो करूंगी तो इन सभी प्र प्लांट की जड़े दिखाती हो आपको जो ड्रेनी ठोल से बाहर आ रही है तो इसके लिए देखे पॉट को मैंने थोड़ा सा जमीन पर लिटा दिया है और आप देखे वाइट वाइट जड़े आपको दिख रहे होंगी तो इसके लिए अब हम इसे निकालना कैसे है इसक प्लांट को एक दिन पहले अच्छे से पानी दे दिजे पानी देने के बाद फिर आप गंबले को लिटा के जमीन पर और चारों तरफ हाथ से थपतपाईए फिर पैर को गंबलों के दोनों साइट पर रखे और प्लांट को अपनी तरफ कीचिए तो ये बहुत ही आसानी से बाहर आजाता है मैं अपने सभी प्लांट को इसी तरीके से गंबले से बाहर निकालती हूँ अब मैं आपको थोड़ा सा दिखाती हूँ प्लांट की जड़े कैसी हो गई है तो ये जो गुड़ल का प्लांट है इसके फूल बहुत ही सुन्दर है और मैं बिल्कुल भी इस खोना नहीं चाहती थी इस वज़े से मैं इसको बहुत जादा खाद भी नहीं दे रही थी बस मैं इस तरह किसे इंतजाल करती कि जल्दी से फरवरी मार्च का मौसम आए और मैं इसकी रीपॉर्टिंग करूं ताकि इसको नया पॉर्ट मिल सके नई जगह मिल सके और फिर य हर तरफ से इसकी जड़े रिमूब करूंगी और नीचे की जो कुछ जड़े हैं वो छोड़ दूंगी ताकि प्लांट में फिर नई ग्रोथ हो सके ये देखिए जड़े एकदम बहुत मोटी हो चुकी है और एकदम जाल सी बन चुकी है तो जड़ों को रिमूब करते समय आ बस यह है कि जो बहुत नस्दीक वाली जड़े होती है जो प्लांट की स्टैम से जुड़ी होती है उनको बहुत ज्यादा रिमूब नहीं करना है अगर आप नर्सरी से गुढ़ल का प्लांट लेके आ रहे हैं तो उसको जो मिट्टी देंगे वो आप ऐसी दीजेगा जिसम इसमें आप रेत मिलाइए तो इससे जो मिट्टी होगी ना उसमें भुरगुरा पन बना रहेगा वो पानी को बहुत ज्यादा देर तक होल्ड नहीं करेगी और साथी साथ बतलब ऐसा भी नहीं होगा कि पानी आपने दिया और एकदम छन के निकल गया बाहर तो यह जो कोशिश कर रही हूं कि सारी हटा दूँ जितनी जड़े आप रिमूव कर सकते हैं उतना ही अच्छा होगा मिट्टी खाली रहेगी तो ज्यादा बैटर होगा तो मेरी मिट्टी प्लान की काफी भुरुरी है और मैंने बहुत ही अच्छी मिट्टी अपने प्लान को तयार कर के दी थी तो इसलिए मैं नई मिट्टी नहीं ले रही हूं वापस से इसी मिट्टी का इस्तमाल करूँगी बस यह है कि जब मैं प्लान को रिपॉर्ट करूँगी तो उसमें कुछ खाद दूँगी ताकि अच्छे से मिट्टी में और न्यूट्रिंस वगरा जो कम हो गए ह वो भर जाएं और प्लान की ग्रोथ पे भी अच्छा रिजल्ट मिले तो चलिए अब हम अपने प्लान को रिपॉर्ट कर लेते हैं तो प्लान को मैंने गमले के अंदर ही डाल दिया था अब प्लान को बाहर निकाल लेते हैं और इसकी कुछ जड़े में और निकाल रही हूं पर मैं वही pot इस्तिमाल कर रही हूँ और ये मेरा 12 इंच का pot है गुढल के पौधे के लिए कम से कम 12 इंच का pot चुने और आप जादा से जादा 14, 16 इतना भी दे सकते हैं इतना sufficient है बस यहें कि जब 12 इंच का pot लेते हैं तो हर साल report करना पड़ता है जैसे कि मुझे पर मैं इससे जादा बड़े गमने नहीं रख सकती इसलिए मैंने 12 इंच का pot लिया है आप अपनी सुविधा के अनुसार pot का size change कर सकते हैं तो देखिए मैंने लगबग pot के अंदर मिट्टी भर ली है और आदी मिट्टी मैंने pot में भर दी है और उसके बाद अब मैं अपने plant को pot के अंदर डालूँगी तो जब भी आप plant के अंदर pot लगाएं तो ध्यान रखे कि जो आपका plant है वो इसदम center में रहे इसे क्या होता है देखने में भी सुन्दर लगता है खाद पानी देने में भी आसानी रहती है तो जब मैंने pot में plant को रख दिया उसके बाद मैं मिट्टी की एक layer पतली layer बिछा दे रही हूँ और ये काम करते करते थोड़ा अंधीरा होने लगा था तो इसलिए मैंने सुचा खाद में फिर किसी और दिन दे दूँगी तो मैंने क्या किया plant को pot में डाला मिट्टी डालके और उसको पानी दे दिया पानी देने के बाद मैंने इसको ऐसे ही छोड़ दिया लेकिन मैंने जगह ऐसी रखी थी जहां 2-3 गंटे की ही दूप आ रही थी सुबह सुबह की पाकी दूप नहीं आ रही थी इसके बाद अब खाद मैंने 2-3 दिन बाद दी थी तो उसका वीडियो भी मैं अभी आपनों के साथ शेयर करूंगी पर मैं आपको बता रही हूं सिर्फ इसलिए ताकि आपको पता चल सके तो यह कम से कम 2-3 दिन बाद का वीडियो है प्लांट को मैंने ऐसे ही छाओं में रखा हुआ था और आप मैं उसे खाद दे रही हूं तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर बोन मील का इस्तमाल किया है बोन मील से जड़े हमने काफी हटाई है वो वापस से बहुत तेजी से आएंगी उसके बाद एक चमच मैंने यहाँ पर नीम की खली का इस्तमाल किया है फिर उसके बाद मैंने एक लेयर इन दोनों खाद के उप आप उसी का इस्तमाल करें, तो एक पतली लेयर मैंने गोबर की खात की बिछा दी है, इसके बाद मिट्टी की भी एक लेयर हम उपर से डालेंगे, ताकि सारी खात भी कवर हो जाए, और प्लांट को मिट्टी भी प्रॉपर तरीके से मिल जाए, लेकिन ये सब प्रोसेस करने क के टाइम पर आपको याद रखना है कि गंबला एकदम मिट्टी से भर ना जाए, दो से तीन इंज का गैप देना है, ताकि फ्यूचर में जब हम दुवारा प्लांट को पानी दे, तो थोड़ा पानी भी प्लांट में ठीके, और धीरे धीरे ड्रेनेजोल से पाहा निकले, साथ ही साथ हम और कोई खाद भी देना चाहें, तो उसके लिए भी स्पेस बना रहे, इसके बाद मैं प्लांट को टॉपर पानी दूँगी, और अभी क्योंकि दो तीन दिनी हुए हैं, इसको रिपॉर्ट किये हुए, तो अभी ये चाओं में ही रहेगा, जैसे ही चार दि कंप्लीट हो जाते हैं, रिपॉर्टिंग के, फिर मैं प्लांट को धूप में डालूँगी, तो आपको ऐसी जगह धूप में रखना है प्लांट को, जहां कम से कम 6 गंटे की धूप प्लांट को मिले, वैसे तो फूल सललाइट देंगे, तो भी बहुत ही अच्छे से ग्रो और धूप इतनी दे कि प्लांट में खूब फोल आएं, अगर बहुत बार शिकायत आती है कि प्लांट में फूल या कली आती है और जढ़ जाती है, लेकिन अगर आप प्रॉपर धूप दे रहे हैं, पानी का भी ध्यान रखना हैं, उसके बाद भी ये प्रॉब्लम आती है तो आप आईरिन डस्ट का इस्तमाल करें, ये बहुत ही अच्छा रिजल्ट देती है, और दो से तीन महीने में बस एक ही बार डालना होता है आपको, प्लांट की पूरी प्रॉपर केयर मैंने बता दिये, अब मैं इसे पानी दे रही हूँ, फुल पानी देना है बढ़िया से ताकि मिट्टी अच्छे से गीली रहे और प्लांट को हलका सा नहला भी दे, एक चीज़ मैं और पताती हूँ, अभी मैंने कुछ दिन पहले एक और गुडल का प्लांट की वीडियो डाली थी, जिसमें मैंने उसकी कटिंग प्रॉनिंग भी की थी, तो अगर आपने वो नहीं देखा है, तो मैं आई बटन पर लिंक लगा दूँगे, आप देखिएगा, अभी मैं आगे इसका अपडेट दिखा देती हूँ आपको, जो मैंने कुडल के प्लांट की उसका क्या अपडेट है, इससे आपको आइडिया लग जाएगा, और अगर आपने वो वीडि देखिएगा, चलिए अब मैं आपको अपडेट दिखा देती हूँ, तो अपडेट में ये देखिए, जो ऊपर से मैंने देखिए, तीन स्टेम्स थी ना, तीनों की कटिंग कर देती, और आप साइड से देखिए, चोटी-चोटी सी ग्रोथ आनी शुरू हो गई है, तो य मिरा रैड कलर का गुढहल का प्लाउन है, और इसके साइस बहुत बड़े होते हैं, और एक और मैंने प्लांट कट किया था, यह देखिए यह लू ना, तो इसकी भी कटिंग-प्रूनिंग गी थी, ये सफेद रंग के गुढहला आते हैं इसमें और ये भी बहुत प्यारा तो क्या होता है कि जितनी multiple branches होती है उतने ही जादा फूलों की quantity भी बढ़ जाती है इसलिए cutting pruning बहुत अच्छी चीज होती है बस आपको समय पर करनी है जैसे आप यहाँ फर्वरी में 15 फर्वरी से 15 मार्श तक कर सकते हैं यह बहुत सही समय उसके बाद क्या होता है प्लांट फूली फूल देने वाला है तो पौदे से समधित सारे जानकारी बता दिये इसके बाद भी कोई question कोई confusion होगा तो आप comment करेगा कैसा लगा मिरा आज काई वीडियो मुझे ज़रूर बताइएगा अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को like करेगा चैनल को subscribe मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाई टेक केर